अलीगढ़ की थाना टप्पल थाना क्षेत्र के गांव नूरपुर में समुदाय विशेष की दबंगई से परेशान करीब 100 से 125 हिंदू परिवार अपना घर बार छोड़ने पर मजबूर हैं, जिनके घरों की दीवारों पर लिखा हुआ है ये मकान बिकाऊ है, जिसकी जानकारी News State की टीम को लगी तो हमारे संवाददाता ने सीधा उस गांव का रुख किया जहां के लोग दहशत से भरे मिले, जिनका आरोप था कि समुदाय विशेष की तरफ से बारात आने से रोका जाता है, बारातियों की पिटाई की जाती है, विरोध करने पर न सिर्फ मारपीट बल्कि लूटपाट भी की जाती है। आइए News State की टीम ने अपनी बेबसी साझा करने वाली उस महिला की आपबीती सुनी जाए जो जुल्मों सितम की गवाह है, जो कैमरे पर खुलकर अपनी आपबीती सुना रही है कि कैसे सैकड़ों परिवार का रहना दुश्वार किया गया।
आदना बारात चढ़ी थी चौबीस तारीख को।
पता नहीं, अभी मैं पूरे गांव की बात कर रहा हूँ, कितने लोग जा चुके हैं यहाँ से छोड़ छाड़ के?
यहाँ से तो चले गए, पचासन घर चले गए सत्ताईस तारीख को।
अच्छा,
मारपीट करी, दूलाते मार छेड़ करी, ड्राइवर की बाएं तोड़ी, डीजे पे डंडा बजा हुआ, पुलिस आई यहाँ पे, उनको तीन चार लाख रुपया भर दे, तुम कह रहे डीजे तो बड़ा क्यों चढ़ा रहे हैं तुम।
अलीगढ़ में हिंदू से एक सौ, सौ से 125 हिंदू परिवार के पलायन की खबर जुबान पर है, जहां लोगों ने अपने घरों की दीवार पर लिख दिया है मकान बिकाऊ है। मामला शादी समारोह के बाद बढ़ा, जब इलाके के समुदाय विशेष की तरफ से हिंदू परिवार से मारपीट की गई, लेकिन इस दबंगई का ये नतीजा निकलेगा कि इसका इल्म किसी को नहीं था। थाना टप्पल के गांव नूरपुर में रहने वाले लोग खौफजदा हैं। वहीं दूसरी तरफ पलायन को लेकर धर्मगुरु मौलाना सैफ अब्बास ने पुलिस प्रशासन को आड़े हाथों लिया है कि जिस वक्त ये वारदात हुई उस वक्त पुलिस कहाँ थी।
देखिए, ऐसा है कि हर गांव में लड़ाइयाँ होती हैं और लड़ाइयों के बाद इस तरह की कैफियत पैदा होती है। और मैं वहाँ समझता हूँ जितनी हमारी मालूमात है वहाँ चार पांच लोगों ने अपने घर के ऊपर इस तरीके से लगा दिया। अगर ये लगाया गया है तो ये वहाँ के प्रशासन के लिए बड़ी अफसोसनाक बात है कि वहाँ अगर आपस में लड़ाई हुई थी तो प्रशासन सो रहा था, क्या कर रहा था।
News State के संवाददाता अलीगढ़ के नूरपुर गांव पहुंचे। उन्होंने वहां लोगों से बात कर इस पूरे मामले को समझने की कोशिश की, आखिर क्यों लोग पलायन करना चाहते हैं, आप इस रिपोर्ट के जरिए समझिए।
हम इसमें टप्पल के नूरपुर में हैं और यहाँ पर एक विशेष समुदाय के डर की वजह से करीब सवा सौ ऐसे हिंदू परिवार हैं जो इस समय पलायन को मजबूर है। तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से उन्होंने अपने घर के बाहर लिखवाया है कि यह मकान बिकाऊ है और उस अपना नंबर भी यहाँ पर डाला हुआ है। क्या समस्या है, इस तरीके के बोर्ड आपको हर घर पे मिल जाएंगे। एक घर ये आपको दिखाया है, दूसरा अगर हम यहाँ पर दूसरा घर देखेंगे तो यहाँ पर भी यही लिखा है कि यह घर बिकाऊ है। और लगातार करीब सौ से ज़्यादा मकान हैं जिन पर यह लिखा हुआ है। कारण क्या है, हम जानने के लिए बात करते हैं यहाँ के निवासियों से। आ, क्या मामला है, ये आपने ऐसे क्यों लिखवाया कि यह घर बिकाऊ है?
ये लिखवा जी हमारे यहाँ बहन बेटियों की जो बारात चढ़ा, बारात नहीं चढ़ने देते हैं लोग, इनकी मुस्लिम समुदाय के लोग।
कौन लोग?
बहुसंख्यक है, अस्सी परसेंट इनकी आबादी है, बीस परसेंट हम लोगों की है। इन लोगों के सामने लड़ तो नहीं सकते हम, लेकिन फिर अब और क्या, हम पर कोई रास्ता नहीं बचा है पलायन के सिवा। जितने भी यहाँ हिंदू की जो बस्ती है, हिंदू समाज के सभी लोगों ने ये काम किया है।
ये हिंदू समाज की पूरी बस्ती है और नूरपुर इसको कहा जाता है। और यहाँ पर देखिए करीब सवा सौ से ज़्यादा मकान है, हर मकान पे यही लिखा होगा, चाहे आप आ, मेरे बाईं तरफ देखेंगे या चाहे मेरे दाईं तरफ देखेंगे, हर मकान पर यही लिखा है कि यह मकान बिकाया हुआ, हर कोई पलायन को तैयार है। ये बताइए, सवा सौ लोगों की ये बस्ती है और सभी बस यही कह रहे हैं कि हम यहाँ से पलायन को मजबूर हैं। प्रशासनिक अधिकारी हमारी सुन रहे हैं, ऐसे में इनके पास और कोई भी चारा नहीं है। अब देखने वाली बात होगी कि प्रशासन इसमें क्या कदम उठाता है और राजनीतिक क्या मदद इनको मिलती है। वीडियो जर्नलिस्ट मनोज के साथ टप्पल नूरपुर से विनीत दुबे, न्यूज स्टेट उत्तर प्रदेश।
हिंदू परिवारों के पलायन के मुद्दे पर सांसद सतीश गौतम से बात की हमारे संवाददाता विनीत दुबे ने।
टप्पल नूरपुर मामले में सतीश गौतम जी हमारे साथ मौजूद हैं। सांसद जी, अगर इस गांव की बात करें तो एकदम से चर्चाओं में आ गया और हिंदू जो लोग हैं यहाँ पर परिवार हैं करीब सवा सौ के आसपास, वो पलायन करने को मजबूर हैं। क्या हालात है, आपने क्या यहाँ पर आकर देखा?
देखिए, आपके बीच में हम आए हैं, इसकी सूचना थी, एफआईआर कराने के आदेश किए थे। यहाँ समाज का कार्यकर्ता है, युवा, हमारा युवा कार्यकर्ता है नेता विपिन, उसने सूचना दी थी, उसके बाद कार्रवाई करवाई थी। कार्रवाई लेट हुई तो उसके लिए हमने एसओ को सस्पेंड करा दिया गया। उसके बाद हम यहाँ पर हमारे ब्लॉक प्रमुख हैं, सब लोग विधायक वगैरह, अनूप प्रधान जी, सब लोग यहाँ पर मौजूद हैं। इनके आने के बाद ये काम करवाया जा रहा है और एक आज मीटिंग बुलाई हमने यहाँ पर।
सूचना क्या दी दी गई थी, क्या कहा गया था इन गांव वालों को यहाँ पर?
ये कहा गया था, इन्होंने बताया कि बारात को नहीं चढ़ने दिया। ये 26 तारीख की घटना बताई। <laughs> ये योगी का शासन है, ये उत्तर प्रदेश है, सबका साथ सबका साथ सबका विश्वास, आराम से रहिए। इसका मतलब नहीं है कि हमारा जाटव भाई यहाँ पर वर्ग कम है तो उसको तुम खा जाओगे, वो कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
तो योगी पर क्या कार्रवाई?
नहीं, मैं सस्पेंड कर दिया गया, नहीं सुना तो ऐसों को सस्पेंड कर दिया गया, पूरा सस्पेंड कर दिया गया। कार्रवाई होगी, न्याय की कार्रवाई होगी।
दूसरे पक्ष से बात करने की कोशिश की गई? मेरा आखिरी सवाल है कि दूसरे पक्ष से कभी पूछा कि आप लोग,
ध्यान रखिए, जो पहले बीमार होता है उसके पास आया जाता है, जो दुखी होता है उसके पास आया जाता है, जो अपने आप में बलवान बन रहा है उसके बाद तो बाद में देखा जाता है ना। जो मेरा दुखी है समाज, मैं आज मीटिंग करूंगा, सबकी बात पूछूंगा, उसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
तो क्या निर्णय लिया आपने आज का?
अगर दोषी है मुसलमान तो दोषी के खिलाफ सख्त सख्त कार्रवाई होगी, कोई बख्शा नहीं जाएगा।
तो जैसा कि सांसद जी बता रहे थे कि योगी राज है और योगी राज में किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा, जो भी दोषी होगा उस पर कार्रवाई होगी। वीडियो जर्नलिस्ट मनोज के साथ टप्पल नूरपुर से विनीत दुबे, न्यूज स्टेट उत्तर प्रदेश।
भैया सब बैठ लेना।